भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने शुक्रवार को कहा कि वह 2000 रुपये के बैंक नोट प्रचलन से वापस लेगी, हालाँकि ये वैध मुद्रा बने रहेंगे। इस पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। अखिलेश यादव ने कहा कि कुछ लोगों को अपनी गलती देर से समझ आती है। 2000 रुपए के नोट के मामले में भी ऐसा ही हुआ है, लेकिन इसकी सजा देश की जनता और अर्थव्यवस्था ने भुगती है। शासन मनमानी से नहीं, समझदारी और ईमानदारी से चलता है। गौरतलब है कि आरबीआई ने कहा है कि सभी बैंक 30 सितंबर तक 2000 रुपये के बैंक नोट जमा करने और उन्हें बदलने की सुविधा उपलब्ध कराएँगे। आरबीआई ने कहा कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्वच्छ नोट नीति के अनुरूप 2000 रुपये के नोट वापस लिए जाएँगे। केंद्रीय बैंक के अनुसार लोग अपने खातों में 2000 रुपये के नोट जमा करा सकते हैं या किसी भी बैंक की शाखा में उन्हें बदल सकते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने कहा कि बैंक खातों में बिना किसी सीमा के सामान्य तरीके से इन्हें जमा कराया जा सकता है। हालाँकि मौजूदा निर्देश और अन्य प्रावधान लागू होंगे। केंद्रीय बैंक ने कहा कि परिचालन और बैंक शाखाओं के नियमित कामकाज सुचारू रखने के लिए 23 मई से एक बार में बीस हजार रुपए के ही नोट बदले जा सकेंगे। समयबद्ध तरीके से इस काम को पूरा करने और आम लोगों को पर्याप्त समय देने के लिए सभी बैंकों को 30 सितंबर 2023 तक इन नोटों को जमा कराने और बदलने की सुविधा उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।